इन लोगों ने narendra modi जी के जात पे नहीं, उनकी गरीबी पे सवाल खड़ा किया है। जो जिससे जात से narendra modi जी आते हैं उसको तो पिछड़ा काका कालेलकर आयोग की रिपोर्ट में भी माना गया उन्नीस सौ तिरपन पचपन में। जिस जाति से माननीय narendra modi जी आते हैं, जो जो दूसरा पिछड़ा वर्ग आयोग बीपी मंडल जी के नेतृत्व में बना उन्नीस सौ अठहत्तर अस्सी के बीच में, उसने भी उनकी जाति को पिछड़ा वर्ग का माना। विसंगतियां ये पैदा कर रहे हैं भ्रम की स्थिति फैलाने के लिए। भारत सरकार का जो उन्नीस सौ निन्यानवे का गजट गुजरात के किन जातियों को पिछड़ा वर्ग में लिया गया, उसमें भी narendra modi जी की जाति का जिक्र है। उन्नीस सौ तिरानवे में जो पहला केंद्रीय सूची जारी हुई थी, उसमें तकनीकी कमी के कारण स्टेट लिस्ट और मंडल कमीशन के लिस्ट में समानता का मापदंड का जो नियम अपनाया गया था, उस तकनीकी कारण से तिरानवे की पहली सूची में narendra modi जी की जात का नाम नहीं था। बाद में चौरानवे में गुजरात की सरकार ने उसे क्लेरिफाई किया और उसके बाद पिछड़ा वर्ग आयोग में जब एक पिटीशन दायर हुआ, चौ-, कोई चौधरी थे जो गुजरात के तैलिक साहू महासभा के जनरल सेक्रेटरी थे, उनके आवेदन पर अगस्त उन्नीस सौ संतानवे को दो सदस्यों वाली बेंच जो पिछड़ा वर्ग आयोग के द्वारा निर्धारित की गई थी, अहमदाबाद में खुली सुनवाई की। उसके बाद उन सारे तथ्यों को लेकर, उनके पौराणिक पेशा को लेकर इस बेंच ने अपनी रिपोर्ट पिछड़ा वर्ग आयोग को सौंप दी। ये पांच सदस्यों की कमेटी ने भारत सरकार से आग्रह किया कि ये तथ्यों के आधार पर इस त्रुटि का निराकरण कर लिया जाए। और उसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत सरकार ने गुजरात की मोध कांची जाति, तेली जाति को, जो कि पिछले बार में केवल मुस्लिम के लोग थे, हिंदू छूट गए थे, उनको जोड़ लिया गया। अब पता नहीं इनके पेट में क्या दर्द हो रहा है जदयू वाले लोग को, क्योंकि Nitish Kumar के इशारे पे ये narendra modi जी की जाति का अपमान नहीं कर रहे हैं। इस देश में श्रम से जीने वाली, पारंपरिक पेशा को अपनाकर इस अपना पेशा चलाने वाली, रोजगार पैदा करने वाली जातियों को ये अपमानित कर रहे हैं। ये क्यों अपमानित कर रहे हैं? क्योंकि इनको तुष्टिकरण करना है। ये तुष्टिकरण करके बहुसंख्य पचासी प्रतिशत आबादियों को अपमानित करके खंडों में बांटना चाहते हैं। इसलिए narendra modi जी की जाति पर सवाल उठा रहे हैं।